नमस्कार दोस्तों, Anuradha kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं बनाने जा रही हूँ आज रक्षाबंधन का स्पेशल मिठाई। हाँ वो भी एक गिलास दूध से। तो पूरा रेसिपी देखने के लिए पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा और एक गिलास दूध में एक किलो मिठाई बन रहा है। अगर अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसके लिए लिया है मैंने पहले एक छोटी सी कढ़ाई, उसमें मैं डाल रही हूँ लग दो चम्मच पानी, आप देख सकते हैं। इसे डालने से दूध अंदर में चिपकेगा नहीं और अच्छे से खोआ बनाने में आसानी होगी। तो इसके लिए मैंने लिया है फुल क्रीम दूध, देख सकते हैं इसमें फुल क्रीम दूध लिया है, वो आधा लीटर दूध है। ऐसे न मापेंगे तो गिलास से एक गिलास है और ऐसे पाँच सौ एम एल दूध है। और इसको अब एक बार चला देंगे, फिर उबाल आने के वेट करेंगे जब तक अच्छे से उबाल आएगा। और इसे हमें दूध को जलाना है जब तक कि ये दूध जल के करिया ना हो जाए। तो देखिए मेरा कैसे उबल रहा है और इसे चलाते रहेंगे, बिल्कुल छोड़ नहीं दें, नहीं तो अंदर में चिपक जाएगा और वो साइड साइड मलाई निकालते जाएँगे। इसी तरह चलाते जाएँगे इसको, चलाते जब तक दूध मेरा खोआ ना बन जाए। तो इसको हम चलाते जा रहे हैं और दूध को जलाना है बिल्कुल जैसे हम पेड़ा के लिए दूध जलाते हैं। और अब ले लिए हैं कुछ ड्राई फ्रूट्स और ये लिए हैं नारियल। तो नारियल का पाउडर जो कोकोनट पाउडर होता है वो वज़न में पचास ग्राम है। और ये ड्राई फ्रूट्स है, काजू बादाम और इलायची, पाँच छः से छः इलायची। और साथ में लिए हैं फूड कलर, ये मैंने पिंक कलर लिया है, आप जो भी पसंद करते हैं वो फूड कलर ले लें। मैंने थोड़ी सी फूड कलर लिया है। तो मुझे दिखा रही हूँ इतने ही चीज़ें चाहिए मैं मिठाई बनाने के लिए। कोकोनट पाउडर का ड्राई फ्रूट्स, इलायची, कलर और चीनी। तो मैंने ड्राई फ्रूट्स को सबको काट के ले लिया है, देख सकते हैं मैंने बारीक काट लिया है। अब इसे रख देती हूँ। और इलायची का भी छिलका निकाल के उसे पाउडर बना लिया। और इतना ध्यान रखें फ्रेंड्स, जब भी हम मिठाई बनाएं तो इलायची का पाउडर तो उसी टाइम बना के डालना है, नहीं तो उसकी फ्लेवर ख़त्म हो जाती है। और पहले का इलायची पाउडर डालने से ना तो टेस्ट आती है ना अच्छा होता है। तो जब भी मिठाई बनाए उसी टाइम इसका पाउडर बना लेते। मेरा सारा दूध जल गया है, आप देख सकते हैं बिल्कुल गरिया हो गया है। जैसे हम दूध जला के पेड़ा बनाते हैं उस तरह मेरा दूध बन गया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये चीनी तो इसी जगह मैंने चीनी लिया है, चीनी का पाउडर नहीं है। ये मेरा बड़े चम्मच से चार चम्मच चीनी है। आप अगर ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप अपने अकॉर्डिंग डालें। और मैंने इसे अब चीनी को जो देखिए, चीनी डालने तो थोड़ा पतला हो गया है। और इसे हमें चलाते जाना है और जलाएँगे। तो देखिए मेरा जल गया है और अब इसे बंद कर देती हूँ। अब नहीं मैं बनाना है, अब बिल्कुल जल के तैयार हो गया है। मैं इसे मावा बन के तैयार हो गया है। अब इसे ऑफ़ कर देती हूँ और साथ अब इसी जगह ऐड कर दूँगी ये कोकोनट पाउडर जो मैंने निकाल के रखा था। अगर कप से मेजरिंग करेंगे तो छोटे दो कप है और ऐसे वज़न में पचास ग्राम है। तो कोकोनट पाउडर इसे ऐड कर दिया तो देखिए ड्राई हो गया है। अब इसे सब मिक्स हो करके अच्छे से नारियल को अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसमें डाल रही हूँ इलायची पाउडर। और इलायची पाउडर डालने से मिठाई की टेस्ट दुगुनी हो जाती है। और अगर इलायची पाउडर ना डालो तो मिठाई अधूरी हो जाए। तो फ्रेंड्स, मेरा सब मिक्स हो गया है। अब मैं इसमें बड़े से परात में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। तो इसे ट्रांसफ़र करके ठंडा होने के लिए रख दूँगी। तो देखिए, अभी गीलापन दिख रहा है और इसे पंखे के नीचे पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख दूँगी तो ये थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा और आसानी हो गया बनाने में मिठाई। तो ठंडा हो चुका है। अब मैं इसे एक तिहाई निकाल लिया है तो देख सकते हैं आधे से भी कम इसका निकाल के मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ड्राई फ्रूट्स जो मैंने बारीक काट के लिया था। और अब इसमें बची हुई इलायची का पाउडर डाल दिया। अब सबको मिक्स कर लूँगी। और मैं कलरफुल मिठाई बना रही हूँ, इसलिए इसको मैं साइड से इसमें ड्राई फ्रूट्स और इलायची का पाउडर मिला रही हूँ अलग करके। अगर आपको कलरफुल मिठाई नहीं चाहिए तो आप उसी टाइम, जिस टाइम हम नारियल का पाउडर मिलाएँ हैं, उसी टाइम आप इस ड्राई फ्रूट्स को उसमें मिला दें। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ फूड कलर तो फूड कलर मेरे पास पिंक है। अगर आप चाहें तो येलो फूड कलर या तो आप ऑरेंज, जो भी आप अपने मनपसंद कलर डाल सकते हैं इसमें। तो मैंने ये थोड़ी सी फूड कलर ऐड कर लिया है। इसे अब साइड में रख देती हूँ, एक चम्मच घी हाथ में लगा के इसे छोटे से रोल बना के रख लूँगी। दे, देख सकते हैं रोल बन गया है और अब इसे साइड कर लेती हूँ। अब इसको भी इसके हाथ से मसल के और ये इसका भी एक रोल तैयार कर लेंगे बना के। तो देखिए इसको भी मैं मसल रही हूँ और ये अब ड्राई दिख रहा है, उतना गीला नहीं है, आसानी से ये, ये रोल बन जाएगा। इसका भी मैंने मसल के रोल बना और थोड़ी सी घी लगा के इसे भी सॉफ्ट कर लेती हूँ चारों तरफ़ से।
और ये मिठाई बनाने में कोई भी परेशानी नहीं है, बहुत ही आसानी से मिठाई बन जाती है घर पे। अगर आपको दूध जलाना पसंद नहीं है कि दूध जलाने में ज़्यादा टाइम जाएगा तो आप ये इस जगह मिल्क पाउडर का यूज़ कर लें फ्रेंड। तो बहुत ही जल्दी और कम समय में बन जाएगा। तो मैं दूध जला के बनाया। तो देख सकते हैं इस अब बीच में डाल के इसको कलर के लिए तो मैं, और वो देखने में कलरफुल होगा, इसलिए इसको बना लिया। देख सकते हैं कोई परेशानी नहीं हुई, इसमें बीच में डाल दिया। एक रोल बना के तैयार कर लिया। अब इसे आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दूँगी कि अच्छे से सेट हो जाए। तो रियली फ्रेंड्स, इसे फ्रिज में रख देती हूँ और आधा घंटा हो चुका है तो इसे फ्रिज से निकाल के देखिए सेट हो गया है। इसे काट के दिखाती हूँ कितना कलरफुल और कितना टेस्टी मिठाई बन के तैयार हो गया है। और सिर्फ एक गिलास दूध से घर पे आसानी से मिठाई बना सकते हैं। आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और इसे बनाने में कोई भी परेशानी नहीं है। अगर आज की यह रेसिपी पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें और फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएँ कि मेरी रेसिपी आपको कैसा लगा। और ये रक्षाबंधन का स्पेशल मिठाई है, बहुत ही कम समय में बना के तैयार कर लिया है। मैं मिलती हूँ नए वीडियो में नए रेसिपी के साथ। Thank you, bye.